Honorable Member Prince Raj.
धन्यवाद सभापति जी। आज हमें आपने demands for grants under the control of the Ministry of Railways for 22-23 पर बोलने का मौका दिया। आ, हम अपने यशस्वी प्रधानमंत्री जी और हम अपने माननीय रेल मंत्री जी का हम धन्यवाद करेंगे कि जिस तरीके से तीव्र गति से पूरे देश में नेटवर्क, रेल नेटवर्क का जाल बिछाया जा रहा है, हम आपको बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद देते हैं। आ, हमारे विपक्ष के कुछ साथियों ने आ, कुछ अहम बातें उन्होंने रखी। उन्होंने कहा कुछ वर्ष का उन्होंने बताया कि भाई रेलवे की आमदनी कम हो गई है, नहीं तो रेलवे हमेशा मुनाफे में चलता था। शायद उन्हें याद नहीं है पिछले दो वर्ष जिस तरीके से देश और पूरे दुनिया जो वैश्विक महामारी से गुज एक जंग लड़ रहा था, उसमें हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में जिस तरीके से हमारे देश के साइंटिस्ट ने काम किया, देश को एक जुटता बनाए रखा, देश में वैक्सीन बनाया, नब्बे प्रतिशत लोगों को ज़्यादा फर्स्ट डोज लगा, अस्सी से ज़्यादा प्रतिशत लोगों को सेकेंड डोज लगा। तो ये हमें अपनी सरकार की पीठ थपथपानी चाहिए इसके लिए जो इस तरह की उपलब्धि प्राप्त की है, और इसमें रेलवे का जो अहम योगदान है उसको भी हमें कभी भुलाना नहीं चाहिए। सभापति महोदय, हम बिहार से आते हैं। हमारे कई सम्मानित साथी जो बिहार से आते हैं उन्होंने अपनी अपनी बातों को रखा। हमारा क्षेत्र Samastipur है, वहाँ पे कई मुद्दे हमारे समक्ष आते हैं। हम आदरणीय माननीय रेल मंत्री जी को अक्सर पत्राचार करते रहते हैं और इनका स्वभाव ऐसा है कि ऐसा लगता है कि बस ये इनके जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं बैठे रहते हैं, हम लोग लिखते हैं और तुरंत हमें रिप्लाई आता है। इसके लिए हम आपको बहुत बहुत धन्यवाद देंगे सर। सर, एक उन्नीस सौ संतानवे में कई सारी सर्वे हुए थे, जैसे हसनपुर सकरी, खगड़िया कुशेश्वर स्थान, इस तरह की कई लाइनें इनका सर्वे किया गया था और कई काम शुरू भी हुए। उस वक्त के पिछले हमारे आदरणीय पीयूष गोयल जी रेल मंत्री हुआ करते थे, तो उनके नेतृत्व में काफ़ी काम आगे बढ़ा। लेकिन आज हम सभी के समक्ष आदरणीय श्री माननीय रेल मंत्री आदरणीय श्री अश्विनी जी यहाँ पर हमारे रेल मंत्री हैं, उन्हें मैं धन्यवाद दूंगा। जिस तरीके से उन्होंने हसनपुर सकरी रेल परियोजना में साठ करोड़ रुपए दिए, खगड़िया कुशेश्वर स्थान रेल परियोजना में साठ करोड़, कोसी पुल में बत्तीस करोड़, हाजीपुर सुगौली बाया वैशाली में सौ करोड़, जयनगर दरभंगा नरकटियागंज में चालीस करोड़, मानसी सहरसा मधेपुरा पूर्णिया में 25 करोड़, जयनगर दरभंगा नरकटियागंज में 40 करोड़, सकरी लोका निर्मली फकरीगंज में 140 करोड़, Samastipur दरभंगा में 50 करोड़, सुगौली वाल्मीकि नगर में 130, मुजफ्फरपुर सुगौली में 140, नरकटियागंज रक्सौल सीतामढ़ी दरभंगा में 10 करोड़ की राशि देकर आपने हमें गर्वान्वित किया है। हम सभी जनता को आपने खुश किया है। हम आपके लिए उसके लिए आपको बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद देते हैं सर। लेकिन सर एक एक दिक्कत है, हम आपसे बोलना चाहेंगे सर। हमारा क्षेत्र बाढ़ प्रभावित क्षेत्र है, वहाँ पे छः महीने पानी का जब जल जमाव रहता है, इस वजह से कार्य की गति कम हो जाती है। तो हम चाहेंगे आपने जितनी तेज़ी राशि देने में दिखाई है सर, उतनी तेज़ी से अगर काम हो तो सर वहाँ की जनता को बहुत जल्द राहत मिलेगा सर। ऐसे ही sir Muktapur Warisnagar Baheri Lohna road rail line का सर सर्वे उन्नीस सौ छियानवे में कराया गया था और फिर यही सर्वे सर 2016-2017 में भी हुआ। लेकिन जब उसके ऊपर जब जानकारी ली गई, अभी हम लोगों ने बैठक की थी डीआरएम की, तो उसमें जब जानकारी मिली तो उसमें जानकारी मिली कि सर्वे अभी भी जारी है। ये बहुत ही अचंभे वाली बात है कि उन्नीस सौ छियानवे में कोई सर्वे हुआ, फिर वही सर्वे दो सौ दो हज़ार सोलह दो हज़ार सत्रह में हुआ और अभी भी 2022 में भी वो सर्वे हो रहा है। इसी तरीके से Samastipur कर्पूरीग्राम ताजपुर महुआ होते हुए जो हाजीपुर सुगौली लाइन जा रही है, बहेरी शिवाजी नगर करियन रोसड़ा बेगूसराय लाइन जो है, इसका भी सर्वे सर दो हज़ार सत्रह अठारह में हुआ, जिस जो कि अभी भी इस पर कोई कार्य नहीं हुआ है सर। सर जिस तरीके से सर खगड़िया कुशेश्वर स्थान का जो काम पूरा किया जा रहा है सर, ये भी सर दो हज़ार संतानवे में इसका सर्वे हुआ था, लेकिन काम प्रगति पे है, काम हो रहा है, लेकिन सर काफ़ी समय लगा है सर। हम चाहेंगे आपके नेतृत्व में ये सारी जो परियोजना है इसका काम शीघ्र से शीघ्र हो। लेकिन सर एक अचंभे वाली बात है, हमने मीटिंग में भी ये बात रखी थी कि सर ये जो सर्वे होता है, ये सर्वे किस आधार पे होता है, ये सर्वे का मापदंड क्या होता है, ये सर्वे बार बार करने की ज़रूरत क्यों पड़ती है। एक, एक बार जब सर्वे हो जाता है तो उसको दोबारा दस साल बाद सर्वे किया जाता है और दस पंद्रह साल सिर्फ सर्वे में आ, निकल जाता है। जिस तरीके से सर एक सकरी बिरौल हरिनगर का जो सर रेल लाइन था सर, उसका काम पूरा हो गया, लेकिन ये रेल लाइन जो था सर, ये सकरी से कुशेश्वर स्थान बनने का था, ये हरिनगर बंद हो चुका है। हरिनगर से कुशेश्वर स्थान का काम इसलिए बंद है क्योंकि वहाँ बर्ड सेंचुरी आ गई है। तो हम ये जानना चाहते हैं कि जब ये सर्वे कराया गया तो क्या तब ये बर्ड सेंचुरी नहीं था वहाँ पे? अब ये जो बर्ड सेंचुरी अभी आया है तो ये इसका इसका क्या, क्योंकि ये काम तो सर रुक गया है, दिक्कतें वहाँ की जनता को आ रही हैं।
तो सर हम चाहेंगे सर आपके माध्यम से सर इस पर विशेष ध्यान दिया जाए सर, और सर्वे किस तरीके से किया जाता है सर उस पर भी कोई मापदंड बने। उसी तरीके से सर हमारे Samastipur क्षेत्र में एक बहुत लंबे समय से भोला टॉकीज गुमटी पे सर आरओबी का मांग है। जब हम राजनीति में, में सक्रिय नहीं थे, हम पिताजी के साथ जब Samastipur जाते थे तब भी आ, हमें ये ये समस्या हमारे समक्ष आती थी। सर ये ये समस्या इतनी बड़ी है कि जब कोई पेशेंट को कहीं जाना होता है सर, वो गाड़ी एक एक घंटे तक सर जाती नहीं है। तो हम चाहेंगे सर इस पर आप विशेष ध्यान दें। उसी तरीके से सर एक मुक्तापुर स्टेशन के पास आरओबी है, वहाँ पे भी सर ये तो मुक्तापुर नाम है, हम लोगों ने मीटिंग में कहा सर मुक्तापुर से रुक्तापुर नाम कर दीजिए कि जब क्योंकि सर जब ट्रैफिक वहाँ रुकता है तो सर दो घंटे कहीं नहीं जाता। हम लोग भी सर दूसरा रूट लेके जाते हैं क्योंकि वहाँ ट्रैफिक की बहुत समस्या होती है। और हमने कहा जिस दिन आरओबी बन जाएगा वापस इसको मुक्तापुर कर दीजिएगा कि भाई जाम से मुक्त हो गया ये। तो सर ये हो गया। इसी तरीके से सर रोसड़ा गांधी चौक आरओबी का सर एक बहुत लंबे समय से मांग है। दरभंगा पांडे पांडासराय आरओबी सर इन सब में सर कोई काम नहीं हुआ है। जब डिपार्टमेंट को सर हम लिखते हैं तो वहाँ होता ये है कि वो डिपार्टमेंट उसके ऊपर डाल देता है, वो इस पर डाल देता है, सर जीएडी बन गया है, फाइनेंस अभी आ, हमें पैसे नहीं मिले हैं। तो सर ये चीज़ें ना हो, आ, हम चाहेंगे सर आपके हम सभापति महोदय के माध्यम से हम चाहेंगे कि माननीय रेल मंत्री जी इस पर संज्ञान लें। सर दो मिनट सर और मैं अपनी बात को रखूँगा सर। आ, सर छोटे मोटे सर मुद्दे तो आते रहते हैं, आ, लेकिन आ, डिपार्टमेंट में जब हम कोई चीज़ मांग के लिए कोई रिप्लाई करते हैं, कोई आवेदन देते हैं, तो सर वहाँ से सर एक एक बहुत ही दो शब्द का एक भेज देते हैं कि फाइनेंशियली अनवायबल है ये। तो सर हम ये जानना चाहेंगे सर इसका मतलब क्या है। जैसे हमारे सम्मानित सदस्य बिहार से आए, सीतामढ़ी से आते हैं सुनील कुमार पिंटू जी, उन्होंने उन्होंने बहुत अच्छी बात बोली। आ, सर ये डिपार्टमेंट सुविधा पहुंचाने के लिए है, आमदनी कमाने के लिए नहीं है। हमें जनता को जितनी सुविधा हम पहुंचाएं हमें उतना अच्छा ये रहेगा। तो जब ये रिप्लाई आता है फाइनेंशियली अनवायबल है, तो ये समझने को थोड़ा सा दिक्कत होता है कि भाई हम कमाने के लिए रेल चला रहे हैं या फिर हम अपनी जनता को सुविधा पहुंचाने के लिए रेल चला रहे हैं। अगर सर ये भी मैं मानता हूं कि डिपार्टमेंट को घाटे में नहीं चलाया जा सकता है, लेकिन माननीय मंत्री जी सौ में से हमें लगता है दो या तीन ही ट्रेनें ऐसी होंगी जो कि घाटा आपको देती होंगी। तो हम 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 ज़्यादा भी हो सकता है। आ, तो हम चाहेंगे सर या तो एक अलग से ऐसा कोई बजट हो जो कि इन ट्रेनों को चलाने में सहूलियत मिले और वहाँ के स्थानीय लोगों को मदद मिले, ताकि वहाँ के जो दिनचर्या के जो लोग हैं जो आके आगा आवागमन करते हैं उनको आगे बढ़ने का मौका मिले। सर उसी तरीके से सर एक और सर हमें काफ़ी रिक्वेस्ट आती है कि कोविड के पहले जो ट्रेनें चलती थीं वो आप कोविड के बाद जब ये कोविड का जब महामारी ख़त्म हो गया है, वो ट्रेनें को दोबारा स्वचालित रूप से चालू नहीं किया गया है। तो सर हम ये चाहेंगे आप इस बात को संज्ञान में लें और जितने भी प्री कोविड जो भी ट्रेनें चलती थी उसको आप दोबारा से उसी सभी ट्रेनों को दोबारा चला दिया जाए।
समाप्त कीजिए।
एक पटना से कोटा एक ट्रेन जाती है वन थ्री टू, बस बस सर दो मिनट और, so one three two three eight sir ये पटना से कोटा जाती है।
अब समाप्त कीजिए। दो
काफ़ी सारे बिहार के स्टूडेंट्स कोटा में पढ़ाई करते हैं। तो सर चाहेंगे सर इसका एक विस्तार आप अगर Samastipur से कर दें तो वहाँ की जनता को बहुत सुविधा मिलेगी। सर एक आखिरी निवेदन है, हमारा आग्रह है, हमारी मांग है, आ, आ, हमारे आदरणीय बड़े पापा पद्मभूषण श्री रामविलास पासवान जी हाजीपुर से नेतृत्व करते थे, जन जन के नेता थे।
प्लीज।
तो सर हम सरकार से मांग करेंगे, माननीय रेल मंत्री जी से भी हम मांग करेंगे कि हाजीपुर स्टेशन उनके नाम पे रख दिया जाए, उनकी प्रतिमा उस परिसर में लगाया जाए। और एक बार फिर सर हम अपने यशस्वी प्रधानमंत्री जी और माननीय रेल मंत्री जी का धन्यवाद देते हैं।
श्री सीपी जोशी जी,
सर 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 एक सेकेंड और, एक सेकेंड, एक सेकेंड सर। सर ये जो हमने सर जो आज बातें जो हमने बोली हैं सर, ये ज़्यादातर जो बातें हैं वो हमारे पिताजी ने ये उठाई थी जब उनका ये सदन में आखिरी भाषण था। जिस दिन उन्होंने भाषण दिया था उन्हें उसी दिन हार्ट अटैक आया था। तो उनके ही भाषण से हमने काफ़ी सारी चीज़ें आज बोली हैं। हमने अपनी जनता को वादा किया था। तो सर हम चाहेंगे कि ये सारे कार्य शीघ्र हो ताकि उन्हें श्रद्धांजलि मिले और जनता को जल्द से जल्द राहत मिले।
ठीक।
धन्यवाद सर।